अठारा अप्रेल साल 1869 को भारत के पहले स्वाधिनता संग्राम के प्रमुक सेनानायक तात्या टोपे शहीद हुए 1867 की क्रांती में नलनायक भूमिका निभाने पर ब्रटिक शुकूमत ने उन्हें फांसी की सजा दी उनका वास्तविक नाम राम चंद्र पांडुरंग राव था उन्होंने न सिर्फ पहले स्वातंतरता संग्राम की नीव रखी बलकि पूरे देश में आजादी की चेतना का सूत्रपात किया 1877 की क्रांती में उनकी भूमिका सबसे महत्तुपूर्ण, प्रिनला दायक और बेजोर थी जब 1877 का विद्रू शुरू हुआ तो तात्या टोपे ने अंग्रेजों को कानपुट छोड़ने पर मजबूर कर दिया उन्होंने कई युद्धु में रानी लक्षमी बाई का भी साथ दिया उन्हें 7 अप्रेल साल 1869 को ब्रिटिश सेनाउंद्वारा पकड़ लिया गया और 18 अप्रेल को ही मध्यप्रदेश के शुपूरी में हजारों लोगों के उपस्तिती में खुले मैदान में फांसी पल लटका दिया गया 18 अप्रेल साल 1955 को महान व्यग्यानिक अलबड आइंस्टाइन का निधन हुआ आइंस्टाइन ने विशेश सापेक्षिता और सामानी आपेक्षिता के सिध्धान्त सहीत कई योगदान दिये उन्होंने 300 से अधिक व्यग्यानिक शूत पत्रों का प्रकाशन किया साल 1999 में ताइम पत्रिका ने आइंस्टाइन को शताब्दी पुरुष घोशित किया भारती महान गलितग्य सत्येंद्र नाथ बोस और आइंस्टाइन ने मिलकर बोस आइंस्टाइन स्टेटिटिक्स की खोच की उन्हें सैध्धांतिक भातिकी में विशेशकर प्रकाश विद्युत उत्सर्जन की खोच के लिए साल 1921 में नोबेल पुरसकार से सम्मानित किया गया